हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। शनिदेव VRISHCHIK Lagna या SCORPIO ascendant के छठे भाव में क्या प्रभाव देंगे? जब भी हम शनिदेव को यहाँ पर देखें, हमें कुछ चीज़ें एकदम से नोट करनी चाहिए जिनको मैं पहले भाग में कवर करूंगा। दूसरे भाग में हम ज़्यादा सूक्ष्मता में जाएंगे और देखेंगे कि शनिदेव यहाँ किसी भी डिग्री में बैठे हों तो उनकी दशा अंतर्दशा में क्या रिजल्ट आएंगे एडिशनल और इनके क्या उपाय करने हैं। तो जब भी हम किसी भी ग्रह को देखें, हमें लग्न और लग्नेश को देखना चाहिए। सबसे पहले तो यहाँ पर VRISHCHIK Lagna, जिसमें नंबर 8 लग्न में सबसे ऊपर बीचों बीच लिखा होता है, मंगल देवता इसके मालिक होते हैं। मंगल और शनि शत्रु कहलाए जाते हैं। शनिदेव अपनी शत्रु की राशि में ही बैठे हैं और ये इनकी नीच राशि है और शनिदेव इस कुंडली में तीसरे और चौथे भाव के मालिक होते हैं। जब भी शनिदेव यहाँ बैठे हों तो दूसरे घर का ग्रह देखिए, जो भी ग्रह यहाँ पर बैठा होगा शनिदेव उसके रिजल्ट को खराब करेंगे। उदाहरण के तौर पे यदि यहाँ मंगल देवता बैठे होंगे तो इस व्यक्ति के माता-पिता के बड़े भाई यानी कि इनके बड़े मामा या ताए उनकी आंखों में प्रॉब्लम कर सकते हैं। यदि केतुदेव 10वें भाव में बैठे होंगे तो ये व्यक्ति स्पोर्ट्समैन हो सकता है या खिलाड़ी, खेलकूद की दुनिया में उसके पिता भी हो सकते हैं और ये व्यक्ति अपने पिता से हो सकता है कि खेलकूद की दुनिया में ज्यादा नाम कमाए। शनिदेव की इस पोजीशन में अंधेरी रात में जब चंद्रमा ना निकले हो तब शुरू हुए काम ज्यादा शुभ माने जाते हैं। 28 साल की उम्र के बाद की हुई शादी ज्यादा शुभ मानी जाती है और 48 साल की उम्र के बाद बनाए हुए मकान ज्यादा शुभ माने जाते हैं। अब कोई भी ग्रह कहीं भी बैठकर अच्छे और बुरे दोनों तरह के प्रभाव दे सकता है। यदि शनिदेव यहां पर गलत प्रभाव दे रहे हों तो उसकी कुछ इंडिकेशंस आएंगी। पहली इंडिकेशन ये होगी कि व्यक्ति के लेदर के या चमड़े के जूते गुम होंगे, या ये व्यक्ति जूते खरीदने में या मशीनें खरीदने में ज्यादा पैसा लगाएगा और ये व्यक्ति शराब का आदी हो सकता है। और खास करके इसकी उम्र के 29वें और 41वें साल में ये जब भी कोई नए जूते या नई मशीनें खरीदें तो हो सकता है इनको गवर्नमेंट से प्रॉब्लम हो, court case, legal case, police case इत्यादि इनके साथ हो सकता है। दूसरी इंडिकेशन कि शनि खराब प्रभाव दे रहे हैं वो ये होगी कि परिवार में किसी को सांस लेने की तकलीफ हो सकती है, या हो सकता है कि परिवार में किसी का सोना या गोल्ड गुम हुआ, चोरी हुआ, बेचना पड़ा या गिरवी रखना पड़ा। इस केस में उपाय के तौर पे बहते पानी में या नदी में नारियल अथवा बादाम प्रवाह किए जाते हैं। शनिदेव की एक और इंडिकेशन आ सकती है कि ये मैलेफिक है, वो ये कि व्यक्ति को संतान की तरफ से कोई प्रॉब्लम हो सकती है। उस केस में पूरे काले रंग के कुत्ता जिसमें कोई भी और रंग ना हो उसको खाना खिलाया जाता है। शनिदेव को जब हम VRISHCHIK Lagna के अनुसार देखते हैं डिग्री वाइज, तो सबसे पहले हमको छठे भाव में बैठे हैं, चौथे और तीसरे, इन तीनों के रिजल्ट को चेक करना चाहिए। छठा भाव हम सब जानते हैं, इसके प्रभाव में शनिदेव व्यक्ति को रोग, ऋण, शत्रु, कोर्ट केस, दुर्घटना, मुकदमा, नौकरी मिलना, लोन मिलना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, इन सब के रिगार्डिंग रिजल्ट देंगे और इन सब चीज़ों में व्यक्ति को सफलता उस दशांतर दशा में मिलेगी जब दूसरा ग्रह शनिदेव को सपोर्ट कर रहा हो, या तो वो बुध देवता हो और या वो ग्रह ग्यारहवें घर से जुड़ा हो या ग्यारहवें घर में बैठा हो। शनिदेव इस व्यक्ति को यात्राएं कराएंगे, छोटी मोटी यात्राएं इस पीरियड में खूब होंगी। व्यक्ति खूब मेहनत करेगा। व्यक्ति को गाड़ी और प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने में दोनों में मदद करेंगे और जो भी ये प्रॉपर्टी बेचे हो सकता है कि वो पुरानी प्रॉपर्टी हो। व्यक्ति संचार माध्यम, आईटी क्षेत्र में जुड़ सकता है। इंटरनेट, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक इत्यादि में बहुत एक्टिव हो सकता है। अपनी नौकरी के लिए इस पीरियड में ये हो सकता है काफ़ी एप्लीकेशन भी लिखें या काफ़ी ईमेल्स लिखें। व्यक्ति को ये माता और घर से दूर लेके जा सकते हैं। ये व्यक्ति को बेसिक एजुकेशन में मदद करेंगे, मगर यदि व्यक्ति का तीसरा भाव ज़्यादा ताकतवर हुआ तो उस बच्चे का पढ़ाई लिखाई में उतना मन नहीं लगेगा। कृषि कार्यों में ये व्यक्ति को सहायता करेंगे, किसान भाइयों को यहाँ पर फायदा होगा। ये इनके ओवरऑल रिजल्ट्स हैं और हमें याद रखना चाहिए जब भी शनिदेव की दशा अंतर्दशा चल रही हो, उस दशा अंतर्दशा में खास करके हमको शराब और मांसाहार का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही गरीब और बूढ़े लोगों की सहायता करनी चाहिए। शनिदेव को डिग्री वाइज देखते हैं। यदि यहाँ पर शनिदेव किसी की कुंडली में जीरो डिग्री से लेकर तेरह डिग्री बीस मिनट के बीच में बैठे हैं, तब हमें केतु देव की पोजीशन चेक करनी है। केतु देव जैसे भी होंगे कुंडली में वो डिसाइड करेगा कि शनिदेव के रिजल्ट कैसे हैं। यदि केतु देव यहाँ बैठे होंगे नौवें भाव में या बारहवें भाव में, उस केस में हो सकता है कि शनिदेव के खराब असर बयालीस साल की उम्र तक आए और उसके बाद ये कम होने शुरू हो जाए। और जैसा हमने बात की, यदि केतु यहाँ बैठे हैं तो व्यक्ति स्पोर्ट्स में हो सकता है। यहाँ उपाय के तौर पे हमें कुत्तों को खाना खिलाना चाहिए। यदि शनिदेव यहाँ पर तेरह डिग्री बीस मिनट से लेके छब्बीस डिग्री चालीस मिनट के बीच में है, तब हमें कुंडली में शुक्रदेव की प्लेसमेंट चेक करनी है। शुक्रदेव के अनुसार रिजल्ट आएंगे। एडिशनल रिजल्ट में इस पीरियड में व्यक्ति की विदेश यात्रा होगी, विदेश सेटलमेंट भी हो सकती है। जिन लोगों का काम विदेश से, हॉस्पिटल से जुड़ा हुआ है या किसी रिमोट एरिया में काम कर रहे हैं, घर से बहुत दूर काम कर रहे हैं, उन लोगों को फायदा हो सकता है, मगर ये कमजोरी भी देंगे और खर्चा भी देंगे। यदि व्यक्ति की कुंडली में, चूंकि शुक्रदेव बारहवें और सातवें भाव के मालिक है, अगर बारहवां भाव कमजोर है और सातवां भाव ज्यादा ताकतवर है तो व्यक्ति को शादी करने में मदद करेंगे, मगर ऐसा हो सकता है कि शुरुआती दौर में ये व्यक्ति शादी करने से खुद ही पीछे हट जाए और शादीशुदा जिंदगी में ये अपने पार्टनर के साथ उतना इन्वॉल्व ना हो, अथवा ये ये भी दिखाता है कि व्यक्ति अपने पति पत्नी के ऊपर इस पीरियड में कोई खर्चा करेगा। इस व्यक्ति को शनिदेव पार्टनरशिप बिजनेस में, व्यापार में मदद करेंगे, मगर कोई खर्चा देंगे। खर्चे का अर्थ होता है कि या तो व्यक्ति का कोई नई इन्वेस्टमेंट होगी, या ये किसी तरह से अपने व्यापार में ज़्यादा पैसा लगाएगा, या ये व्यक्ति व्यापार के लिए कुछ ना कुछ ईएमआई या लोन वापस करता रहेगा इस पूरे पीरियड में। मगर यदि बारहवां भाव बहुत ताकतवर हुआ तब यही शनिदेव व्यापार में कुछ नुकसान होना भी दिखाते हैं, उस बारे में हमें सतर्क रहना है। यदि बारहवें का भाव के प्रभाव बहुत ज़्यादा खराब आ रहे हैं तो उस केस में व्यक्ति की रातों की नींद खराब होगी, व्यक्ति खूब खर्चा करेगा इस पीरियड में और व्यक्ति को कोई हेल्थ के इश्यूज हो सकते हैं। यदि शनिदेव इस कंडीशन में है तब हमें गाय माता को हरा चारा खिलाना चाहिए। शनिदेव यदि इस प्लेसमेंट में 26 डिग्री 40 मिनट से लेके 30 डिग्री के बीच में है तब हमें सूर्यदेव की प्लेसमेंट चेक करनी है। इस पीरियड में व्यक्ति को व्यवसाय में उन्नति मिलेगी, प्रोफेशन में इंप्रूवमेंट, नौकरी में प्रमोशन, पब्लिक में मान सम्मान, प्रतिष्ठा, कोई अवार्ड अचीवमेंट इत्यादि इस पीरियड में मिल सकता है। व्यक्ति को इस पीरियड में पैतृक संपत्ति भी मिल सकती है, मगर हमें यहाँ पर याद रखना है कि इस पीरियड में चूंकि सूर्यदेव 10वें भाव के मालिक होते हैं, जो पिता के भाव से दूसरा और माता के भाव से सातवां होता है, तो ये माता पिता दोनों के लिए मारक स्थान भी होता है, उस बारे में हमें केयरफुल रहना चाहिए। यहाँ पर उपाय के तौर पे व्यक्ति को नमक खाना कम कर देना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको शनिदेव का छठे भाव का प्रभाव समझ आ गया होगा। याद रखिए ये सारा प्रभाव केवल तब है जब शनिदेव यहाँ पर अकेले बैठे हों। यदि कोई और ग्रह इनके साथ होगा तो रिजल्ट्स में बदलाव आ जाएंगे। तो अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।